रोजाना सुबह खाली पेट लो, जीवन भर नसों में ब्लॉकेज, जोड़ों का दर्द कभी नहीं सताएगा, हड्डियाँ होंगी ब्रज जैसी। दोस्तों, हर किचन में सौंफ, अजवाइन और जीरा रहती ही है। ये औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसे हम अलग अलग खानों की चीजों में मसालों के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, यह खाने के स्वाद को तो बढ़ाती ही है, साथ ही शरीर में होने वाली कई बीमारियों को दूर करने में हेल्प करती है। इन सभी औषधियों के बारे में आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदयम में बखूबी बताया गया है। इसकी तासीर की बात करें तो जीरे की तासीर गर्म है, सौंफ की तासीर ठंडी होती है और अजवाइन की तासीर गर्म होती है। अगर आप सौंफ, अजवाइन और जीरे को मिक्स करके पाउडर का इस्तेमाल करते हैं ना, तो ये आपके शरीर के लिए बहुत सारी बीमारियों में फायदा करता है। आपको मैं इसके फायदे बताऊंगा और कैसे खाना है, कितनी मात्रा में लेना है, कब लेना है, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक बिना स्किप किए देखिए। तो हम सबसे पहले एक बाउल लेंगे और बाउल में लेंगे दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच अजवाइन और दो चम्मच जीरा। आपको यहाँ पर समान मात्रा में लेना है। आप जब भी घर पर बनाओगे तो तीनों ही औषधियों को समान मात्रा में लेकर बनाइएगा। अब आपको क्या करना है, फ्राई पैन को लो फ्लेम में रख देना है और इन तीनों चीजों को भून लेना है। आपको यहाँ पर बिल्कुल धीमी आंच में लगभग दो से तीन मिनट तक भून लेना है ताकि इसके अंदर जो नमी है वो निकल जाए और भूनने के बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जब यह हल्का ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सी में डालकर इसका पाउडर तैयार कर लेना है। ये आप देख सकते हैं, पीसने के बाद यह पाउडर कुछ इस तरह का दिखेगा। इस पाउडर को किसी जार में डालकर रख दीजिए, ये खराब नहीं होता। आप इस तरह से ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर भी स्टोर करके रख सकते हैं। चलिए अब जानते हैं इसका इस्तेमाल कब और कैसे करना है और इसके क्या-क्या फायदे होते हैं। तो सबसे पहले आपको एक गिलास गुनगुना पानी लेना है और साथ में लेना है आधा चम्मच इस पाउडर का। लगभग दो से तीन ग्राम की मात्रा में पाउडर का इस्तेमाल एक बार में करना है और इस तरह गुनगुने पानी में डालकर मिला लेना है और इस पानी का सेवन आपको सुबह खाली पेट करना है। इसके अलावा आधा चम्मच पाउडर का इस्तेमाल रात को डिनर करने के बाद, यानी रात का जब खाना होता है ना, उसके आधे या फिर एक घंटे के बाद एक गिलास गुनगुने पानी के साथ लेना है, यानी दिन में दो बार लेना है। अगर आप इस तरह लेते हैं तो आपको बहुत से फायदे मिलेंगे। आपको यकीन नहीं होगा दोस्तों, आपके शरीर की लगभग साठ से सत्तर फीसदी बीमारियां जड़ से खत्म हो जाएगी। एक एक करके जानते हैं इसके फायदों के बारे में। जिनका शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो रहा है, नसों में ब्लॉकेज की समस्या हो रही है, सीने के आसपास दर्द रहता है, नर्वस सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर रहा है, सिर में दर्द रहता है, हाथों और पैरों में कपकपी सी छाई रहती है, कोई चीज को पकड़ते समय हाथ हिलने लगते हैं, तो ऐसे में यह पाउडर आपकी बहुत हेल्प करेगी। इसको पीने से शरीर में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगेगा, नसें खुल जाएंगी, नर्वस सिस्टम अच्छे से काम करने लगेगा, नसों में जो जमी हुई वात यानी कि हवा है वह शरीर से बाहर हो जाएगी, नसों में ब्लॉकेज की समस्या दूर हो जाएगी, हाथ पैरों का हिलना जो है ना वो बंद हो जाएगा। इसके अलावा पेट में गैस, जलन, एसिडिटी की समस्या दूर होती है, आंतों में जमा हुआ जो मल है वो अच्छे से साफ हो जाता है, कब्जे की समस्या दूर होती है। इसके अलावा शरीर के अंदर बढ़ी हुई गैस जो है ना वो शरीर से बाहर हो जाती है।
इस पाउडर को लेने से दोस्तों मानसिक तनाव, स्ट्रेस, डिप्रेशन की समस्या में भी यह बहुत फायदा करती है। या फिर दिमाग अच्छे से काम नहीं कर रहा है, किसी भी चीज को जल्दी भूल रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में यह बहुत हेल्प करती है। इसके अलावा जिनको हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, हड्डियां कमजोर हो रही हैं, शरीर में वात बढ़ गई है, जोड़ों में चिकनाहट खत्म हो रही है, कार्टिलेज आपस में घिसते हैं, उठते बैठते समय जोड़ों में, घुटनों में दर्द रहता है, हड्डियों की डेंसिटी कम हो रही है, तो उन लोगों के लिए भी इन तीनों चीजों का पानी सुबह शाम जरूर पीना चाहिए। ऐसा करने से हड्डियां हमेशा मजबूत रहेंगी, शरीर में बढ़ी हुई वात बाहर आएगी, जोड़ों में ग्रीस यानी कि चिकनाहट खत्म नहीं होगी, जिससे जोड़ों में, घुटनों में होने वाला जो दर्द है अपने आप धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। अगर आपके पेट में अक्सर दर्द रहता है, मरोड़ सा एहसास होता है और इससे आराम पाने के लिए आप हमेशा दवाई लेते हैं, तो ऐसे में आपको इस पाउडर का सेवन बहुत फायदा करेगा। आप इसका इस्तेमाल लगातार सात दिन तक कीजिए, पेट की तकलीफ जो है ना आपकी निन्यानवे फीसदी तक खत्म हो जाएगी। इसके अलावा इंसोम्निया यानी अनिंद्रा में भी बहुत फायदेमंद है। इसलिए आपको इस पाउडर को रात को सोने से पहले सेवन करना है और जैसे मैंने बताया गुनगुने पानी के साथ लेना है। इससे आपका दिमाग शांत होगा और रात को अच्छी नींद आएगी और सुबह जब आप उठोगे तो फ्रेश फील करोगे और पेट भी बहुत अच्छे से साफ होगा, यानी कॉन्स्टिपेशन की समस्या जिनको रहती है ना, वे लोग भी इस तरह से ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप खांसते रहते हैं, सूखी खांसी की प्रॉब्लम है, तो इससे आराम पाने के लिए इस पाउडर का काढ़ा बनाकर दिन में दो बार पिएं। इसके लिए आप क्या करें, आधा चम्मच पाउडर को एक गिलास पानी में डालकर उबाल लें और फिर इस गर्म काढ़े में एक चम्मच देसी घी ऐड कर दें और इसे चाय की तरह सिप सिप करके पी लें। इससे आपकी सूखी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। तो इस तरह दोस्तों अजवाइन, सौंफ और जीरा, ये तीनों ही चीजें बड़ी ही कमाल की है। आप इसका उपयोग जरूर कीजिए। इसके सबसे महत्वपूर्ण फायदों की बात की जाए तो ये दोस्तों आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने का काम करता है, यानी कि अगर शरीर में एक्स्ट्रा फैट है, चर्बी जमी हुई है, तो उसे भी कम करने में आपकी ये मदद करेगा। ये बहुत से रोगों का इलाज है। आप इसका इस्तेमाल करके देखिए तो लगातार कम से कम पंद्रह दिनों तक जरूर कीजिएगा। गर्भवती महिलाएं इस रेमेडी को फॉलो ना करें। धन्यवाद।